जय हिंद दोस्तों, मैं हूं मुक्तक सिंह राठौड़ और आज हम अपने इतिहास के अगले अध्याय की तरफ आगे बढ़ेंगे। मैं शेरों की उस सेना से नहीं डरता जिसका नेतृत्व कोई भेड़ कर रहा हो, बल्कि मैं भेड़ों की उस सेना से डरता हूं जिसका नेतृत्व कोई शेर कर रहा हो। ये बात कही थी अलेक्जेंडर the great ने और आज हम इन्हीं के बारे में पढ़ेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले अलेक्जेंडर की कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन। इनका बर्थ 356 BC में हुआ था और कहाँ हुआ था? मौजूदा यूनान यानी कि मौजूदा ग्रीस के नॉर्थ में मैसिडोनिया नाम की एक जगह पे, जो कि आपको नक्शे में यहाँ पे दिखाई देगी। This is the Macedonia, this is Greece, this part is Greece and this is Macedonia where he was born. So he was basically a European. और ये जाने जाते हैं अपनी कॉन्क्वेस्ट्स के लिए, ये जाने जाते हैं अपनी मिलिट्री कैपेबिलिटीज़ के लिए, अपने जनरलशिप के लिए, अपनी कमांड के लिए। तो आखिर अलेक्जेंडर के अंदर ये गुण कैसे आया, कैसे वो कमांड करते रहे? देखिए, अलेक्जेंडर का जन्म एक रॉयल फैमिली में हुआ था। इनके फादर फिलिप सेकंड थे। तो मार्शल स्किल्स और घुड़सवारी और तलवारबाजी तो इनको लेगेसी में ही मिल गई थी, जो इन्होंने अपने फादर से इनहेरिट करी थी। लेकिन एक बहुत ख़ास एबिलिटी, एक बहुत ख़ास बात जो इन्होंने अपने कैरेक्टर के अंदर डेवलप करी थी, उसके पीछे एक ख़ास शख्सियत थी जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। This old man, this graceful old man is Aristotle, जिन्हें अरस्तु भी कहा जाता है। He was the teacher of Alexander and he inculcated the feeling of greatness amongst in Alexander. Alexander को हम शायद सिर्फ एक अलेक्जेंडर के तौर पे जानते, लेकिन अलेक्जेंडर को ग्रेट बनाया इन्होंने। इन्होंने अलेक्जेंडर को सिर्फ एक बात सिखाई। अलेक्जेंडर ने एक बार इनसे पूछा था कि आप बताओ मैं करूं क्या, what should I do. इन्होंने कहा तुम चाहे जो करो, लेकिन ऐसा करो कि तुमसे बेहतर कोई ना कर पाए। और यही बात अपने दिमाग में लिए हुए अलेक्जेंडर ने तय किया कि वो वर्ल्ड कॉन्क्वेस्ट करेंगे, because Alexander बचपन से ही युद्ध और लड़ाई की तरफ इंक्लाइंड थे और इसीलिए उन्होंने तय किया कि जब उनको ज़िंदगी में युद्ध और लड़ाइयाँ ही करनी है एक राजा का बेटा होने के कारण, तो वो ऐसी लड़ाइयाँ करेंगे जिससे कि वो पूरी दुनिया को जीत सके। और इसीलिए अलेक्जेंडर ने वर्ल्ड कॉन्क्वेस्ट का ड्रीम अपने लिए तय किया, अपने लिए एम्बिशन तय किया कि वो वर्ल्ड कॉन्क्वेस्ट करेंगे, नथिंग शॉर्ट ऑफ it. जितनी दुनिया उस वक्त नोन थी, जितनी दुनिया उस वक्त आबाद थी, उस सारी दुनिया को वो जीतेंगे। अब हम ये जानेंगे कि उस वक्त कितनी दुनिया आबाद थी, कितनी दुनिया नोन थी।
यहां पे आप देख सकते हो Africa, Asia, South America, North America, Australia. लेकिन उस वक्त और आज ये सारी जगह आबाद भी है, इन सभी जगहों पर पॉपुलेशन रहती है, थ्राइव करती है, लेकिन उस ज़माने में ऐसा नहीं था। उस ज़माने में नोन वर्ल्ड और सिविलाइजेशंस बहुत कम थी और बहुत लिमिटेड थी। ज़रा देखते हैं हम कि उस वक्त 356 BC से लेके 323 BC के बीच दुनिया कहाँ कहाँ पे थी, सिविलाइजेशंस कहाँ कहाँ पे थी। There was no great civilization, there was no great civilization in the North America. North America में कोई ग्रेट सिविलाइजेशन नहीं थी। साउथ अमेरिका में कोई ग्रेट सिविलाइजेशन थी कुछ, सेंट्रल अमेरिका में, लेकिन out of the reach of Alexander the Great. So this was also out of the radar. Africa was also out of the radar for except Egypt. Egypt एक ऐसा इलाका था नॉर्थ अफ्रीका में, नाइल रिवर के आसपास बसा हुआ, जो कि एक एंशिएंट सिविलाइजेशन थी। तो this was the place which was flourishing, followed by the ancient Mesopotamian civilization, जो कि प्रेजेंट डे इराक और उसके आसपास के इलाकों में फैली हुई है, और बिल्कुल वहीं से लगता हुआ था एक पर्शियन एम्पायर। और पर्शियन एम्पायर के अलावा फिर जो सिविलाइजेशन थी वो इंडिया में फैली हुई थी। India was a great civilization, it was the oldest civilization, one of the oldest civilization. और दूर फार ईस्ट में एक चाइनीज सिविलाइजेशन हुआ करती थी, but it was in Far East. Alexander को जो भी कॉन्क्वेस्ट करनी थी वो लैंड रूट से करनी थी, और ऐसे में China was like out of radar. तो इसको भी सिविलाइजेशन होने के बावजूद हम आउट ऑफ रेडार रखते हैं। So this was the world which Alexander was to conquer. ये वो दुनिया थी जो अलेक्जेंडर कॉन्कर करना चाहता था। ये उसने अपने लिए टारगेट सेट किया था कि वो ग्रीस से चलेगा, पर्शियन एम्पायर को कॉन्कर करेगा, और पर्शियन एम्पायर को कॉन्कर करने के बाद छोटे मोटे पेरीफेरल मार्जिनल किंगडम्स को कॉन्कर करता हुआ इंडिया में आएगा, और फिर इंडिया को कॉन्कर करता करता वहां तक जाएगा जहां तक उसको इंडिया में एक ओशन मिल जाएगा। और जब वो इंडिया में एक ओशन को देख लेता, वहीं पे अपनी विक्ट्री को पूरा मानता। तो इस तरह एशिया के सारे बड़े इलाकों पर अलेक्जेंडर the great ने कॉन्क्वेस्ट की ठानी और अपनी कॉन्क्वेस्ट के लिए वो निकला। लेकिन उसका सबसे पहला और बड़ा चैलेंज था the mighty Persian empire, जो कि एक बहुत बड़े इलाके में फैला हुआ था। जरा अगर हम इस नक्शे पे देखें तो मौजूदा ईरान, उससे लगता हुआ इराक, टर्की, इजिप्ट, और ये पूरा इलाका पर्शियन एम्पायर का हिस्सा हुआ करता था। एक बहुत बड़ा एम्पायर, एक ऐसा एम्पायर जिसके रूलर के पास बहुत बड़ी आर्मी भी थी। तो अलेक्जेंडर की वर्ल्ड कॉन्क्वेस्ट की जर्नी आसान नहीं होने वाली थी, but he was determined and well prepared.
अब हम बात करते हैं इसके पहले चैलेंज की। ये चैलेंज कैसा था और किस तरह से इस चैलेंज को अलेक्जेंडर ने फेस किया। जैसे कि मैंने आपको बताया कि पहला चैलेंज इसके सामने था पर्शियन एम्पायर को कॉन्कर करना, और पर्शियन एम्पायर एक माइटी एम्पायर था। पर्शियन एम्पायर का एक्सटेंट एक बार मैं फिर बताता हूं आपको। Turkey, Egypt, some parts of Middle East, Iraq, Iran, some parts of Afghanistan and some parts of Central Asia. So this was roughly the Persian Empire. इस पर्शियन एम्पायर का रूलर था Darius the Third. Darius the Third, या जिसे डेरियस भी कहा जाता है या दारा भी कहा जाता है, he was the ruler of Persian Empire when Alexander was invading him. According to the historians, he had a huge army. कुछ इतिहासकारों के हिसाब से इसकी आर्मी 10 लाख तक की थी, लेकिन ज़्यादातर मॉडर्न स्कॉलर्स और हिस्टोरियंस ये मानते हैं कि इसकी आर्मी लगभग 2,50,000 मैन स्ट्रॉन्ग थी। कि आर्मी लगभग 2.5 लाख की थी, जो कि उस वक्त जीसस क्राइस्ट के जन्म के लगभग 330 साल पहले एक बहुत ही ज़्यादा बड़ी आर्मी होती थी। मैं आपको बता दूं कि आज भी दुनिया में कई ऐसे देश हैं, सैकड़ों ऐसे देश हैं जिनकी आर्मी इतनी नहीं है 2021 में। और यहाँ बात हो रही है क्राइस्ट के बर्थ के 331 साल पहले की, जबकि इनके पास में 2.5 लाख की फौज थी। और इसके मुकाबले अलेक्जेंडर अपने देश मैसिडोनिया से जो आर्मी लेके निकला था, that was 40,000 men strong army. वो एक 40,000 की फौज थी। तो अब 40,000 और 2.5 लाख का क्या मुकाबला। लेकिन यहां पे हम ये देखेंगे कि किस तरह से एक प्रोफेशनल, वेल ट्रेन्ड और एक यूनिट की तरह लड़ने वाली आर्मी अपने से कहीं बड़ी आर्मी को डिफीट कर सकती है, और ये करके दिखाया था अलेक्जेंडर the great ने। जब ये लड़ाई शुरू हुई थी, जब शुरू होने वाली थी, तब अलेक्जेंडर the great के कमांडर पार्मेनियन ने उनसे कहा था कि मत लड़ो, बहुत बड़ी आर्मी है, रहने देते हैं, ये अजगर की तरह है आर्मी, जिसने अगर हमको एक बार जकड़ लिया पर्शियंस ने तो वो दम घोट के ही मानेगी। इसके जवाब में अलेक्जेंडर ने जो कहा था वो ये बताता है कि अलेक्जेंडर की सोच वहां से शुरू होती थी जहां से किसी ऑर्डिनरी कमांडर की सोच खत्म होती थी। अलेक्जेंडर ने उससे कहा कि आर्मी बहुत बड़ी है, ये अजगर की तरह है और सही बात है, अगर ये हमें जकड़ लेगी तो दम घोट देगी, लेकिन अगर हम इस अजगर का सर काटने में कामयाब रहे तो फिर ये आर्मी किसी काम की नहीं। जिस तरह सर कटे हुए अजगर की बॉडी किसी भी काम की नहीं होती, वो सिर्फ तड़प सकती है, उसी तरह अगर हमने डरायस को मार दिया, इस रूलर को मार दिया, तो ये आर्मी सरकटे अजगर की तरह हो जाएगी और ये किसी काम की नहीं रहेगी, ये सिर्फ एक भीड़ बन के रह जाएगी। और इसी मजबूत इरादे के साथ में उसने डरायस की आर्मी का सामना किया। किस तरह से सामना किया, और कहना एक अलग बात होती है, लेकिन उसको युद्ध भूमि में करके दिखाना बहुत दूसरी बात होती है। लेकिन अलेक्जेंडर को यूं ही the great नहीं कहते, कुछ उसने अचीव किया है। और या ये इसका पहला बड़ा चैलेंज था, 40,000 की फौज के साथ 2.5 लाख की फौज से टक्कर लेना। तो आज हम देखेंगे ब्रीफली कि किस तरह से इसने अपने से कई गुना ताकतवर फौज को डिफीट किया। जब दोनों आर्मीज बैटलफील्ड में आमने सामने मिली तो उनका फॉर्मेशन कुछ इस तरह से था। ये है ग्रीक्स जो अपना फॉर्मेशन बना के रखे हुए हैं और ये है पर्शियंस। ये दोनों आर्मीज बैटलफील्ड में आमने सामने खड़ी हुई है। डरायस सेंटर में, उसका भाई, उसका कजिन बेसस उसके लेफ्ट में और डरायस के राइट में उसका कमांडर मीजस। वहीं अलेक्जेंडर की आर्मी का सेंट्रल पार्ट था उसके फैलिंग्स। फैलिंग्स उसकी खास सेना होती थी जो सर से पांव तक आर्मर्ड होती थी, कवचित होती थी और अपने साथ 21 फुट के भाले लेकर चलती थी। ये जब एक यूनिट की तरह चलते थे तो ह्यूमन टैंक्स बन जाते थे। वहीं इनके राइट में अलेक्जेंडर घुड़सवार टुकड़ियों को लीड कर रहा था और लेफ्ट में कमांडर इन चीफ पार्मेनियन घुड़सवार टुकड़ियों को लीड कर रहे थे। अलेक्जेंडर the great ने इस फॉर्मेशन में एक बहुत अनयूजुअल स्टेप रखा था। जैसे कि आप देख सकते हो सभी लोग सीधे खड़े हैं, लेकिन अलेक्जेंडर टेढ़ा खड़ा है और वही काम उसने अपने कमांडर पार्मेनियन को दिया है। और ये ही एक उसकी ऐसी चाल थी जो पर्शियंस नहीं समझ पाए। पर्शियंस को लगा कि अलेक्जेंडर का प्लान है कि वो इनको बाईपास करके पीछे से अटैक करे या दाएं बाएं से अटैक करे, एंड सिमिलरली पार्मेनियन का प्लान भी शायद यही है। लेकिन जैसे कि मैंने कहा, अलेक्जेंडर की सोच वहां से शुरू होती थी जहां से एक ऑर्डिनरी कमांडर की सोच खत्म होती थी। इस फॉर्मेशन के बाद जब ये आमने सामने खड़े हुए तो हुआ क्या?
अब पोजीशंस बहुत बदल गई हैं। एक तरफ हम देख रहे हैं जहां पर्शियंस ने हमला शुरू किया और उनके इमॉर्टल सोल्जर्स जो उनके स्पेशल फोर्सेस होते थे ये फैलेंक्स के साथ टकराते हैं। यहां पर एक घमासान लड़ाई शुरू हो जाती है। वहीं डरायस अपने कमांडर मीजस को ऑर्डर देता है पार्मेनियन से टकराने के लिए और यहां पर भी एक घमासान लड़ाई शुरू हो जाती है। वहीं अलेक्जेंडर एकदम अलग अप्रोच हासिल करता है। अलेक्जेंडर अपनी ओरिजिनल पोजीशन से मूव करना शुरू करता है, मूव करता है और मूव करते करते काफी दूर निकल जाता है। अगेन डरायस को यह लगता है कि अलेक्जेंडर बाईपास करके उसके ऊपर पीछे से हमला करेगा, लेकिन अलेक्जेंडर का प्लान कुछ और ही था। डरायस को जब यह डर लगा कि वो पीछे से हमला ना कर दे तो उसने अपने कमांडर बेसस को कहा कि तुम अलेक्जेंडर को चेक करो, उसको फॉलो करो और उसको रास्ता मत देना कि मेरे पीछे से हमला कर सके। और बेसस उसको फॉलो करते करते उसके पैरेलल आ जाता है। लेकिन यही वो मौका था जिसका अलेक्जेंडर को इंतजार था। अलेक्जेंडर को शुरू से ही ये पता था कि इस अजगर का सिर काटना है और इसीलिए उसने जानबूझ के एक ट्रैप में डालते हुए बेसस को डरायस से दूर कर दिया। जब बेसस डरायस से दूर हो गया तो यहां पे डरायस वल्नरेबल हो गया। उसने ज्यादातर आर्मी ग्रीक से लड़ने के लिए कमिट कर दी और उसके पास बहुत कम ट्रूप्स बचे। और इसी वक्त एक बड़ा गैप क्रिएट हो गया इस इलाके में। इसी गैप को एक्सप्लॉइट करते हुए अलेक्जेंडर ने तेज हमला किया, अचानक टर्न लेते हुए डरायस की तरफ, यानी कि अजगर के सर की तरफ। इससे पहले कि बेसस कोई स्टेप ले पाता, अलेक्जेंडर के पीछे छुपी हुई उसकी तीन टुकड़ियों ने बेसस की टुकड़ियों के ऊपर हमला करके उनको एंगेज कर दिया, उनको रोक दिया, उनका रास्ता रोक दिया, जिससे कि अलेक्जेंडर तेज हमला करके बेसस की डरायस की तरफ जा सके और उसका खात्मा कर सके। इस तरह से कुछ ही घंटों में इस लड़ाई के अंदर अलेक्जेंडर हावी हो गया डरायस के ऊपर। डरायस के पास कोई रास्ता नहीं बचा, उसने अपनी ज्यादातर आर्मी अलग अलग मोर्चों पर कमिट कर दी थी। और जब अलेक्जेंडर ने एक जोरदार हमला उसके ऊपर किया तो डरायस डर गया और डर के वो भाग गया बैटलफील्ड से। और एक बार जब कोई कमांडर बैटलफील्ड से भाग जाता है तो उसकी आर्मी, उसके सैनिक सिर्फ भीड़ बन के रह जाते हैं, न उनके पास कोई कमांड होता है, न उनके ऊपर कोई कंट्रोल होता है। और यही अलेक्जेंडर चाहता था। एक बार डरायस बैटलफील्ड से भागा तो ये पूरी आर्मी भीड़ बन गई। जब कोई लीडर ही बैटलफील्ड से भाग जाए तो उसके लिए लड़ने वाले सैनिक क्यों लड़ेंगे? वो कि जिसके लिए लड़ने आए हैं वही इंसान भाग चुका है। और देखते ही देखते पूरी पर्शियन आर्मी के अंदर भगदड़ मच गई और ये लड़ाई कुछ ही घंटों में अलेक्जेंडर ने जीत ली।
लगभग 4-5 घंटों के बाद में हालात ये थे इस बैटलफील्ड के ऊपर कि सिर्फ पर्शियंस की लाशें बिछी हुई थी और ग्रीक्स अपना झंडा गाड़ चुके थे। अलेक्जेंडर अपना परचम लहरा चुका था और एक बड़ी लड़ाई अलेक्जेंडर जीत चुका था। सिर्फ और सिर्फ एक लड़ाई के दम पे उसने पर्शियन एम्पायर को अपने घुटनों पर टिका दिया था। और उसके बाद वो आगे बढ़ता है। अलेक्जेंडर को ये लड़ाई जीत के जश्न मनाना नहीं था, हालांकि उसने मनाया होगा, लेकिन उसका ऑब्जेक्टिव पर्शियन एम्पायर को जीतना नहीं था। पर्शियन एम्पायर एक बहुत वेल्दी एम्पायर था, बहुत पैसा था। अलेक्जेंडर चाहता तो वो यहीं रह सकता था और पूरी ज़िंदगी बहुत आराम से बिता सकता था, लेकिन उसका लक्ष्य था पूरे विश्व को जीतना और इसीलिए वो आगे बढ़ा। आगे बढ़ के वो अब पहुंचा इंडियन सबकॉन्टिनेंट तक। जब उसने मौजूदा इराक में गौगमेला के मैदान में, या जिसे अरबेला का मैदान भी कहा जाता है, इस मैदान में जब उसने डरायस को हराया, तो डरायस को हराने के बाद वो ईरान की तरफ आगे बढ़ा। ईरान में कुछ दिन रुकने के बाद, ईरान के शाह की उपाधि लेने के बाद, शाह का टाइटल लेने के बाद वो अफगानिस्तान की तरफ आगे बढ़ा और यहाँ पर कुछ ट्राइब्स से मुकाबला करते हुए आगे बढ़ते हुए हिंदुकुश के पहाड़ों को और खैबर के दर्रों को पार करता हुआ पहुंचा इंडियन सबकॉन्टिनेंट में, यानी कि हमारे भारतीय उपमहाद्वीप में। अब अलेक्जेंडर भारत तक पहुंच चुका था। भारत के लिए बहुत बड़ी चुनौती थी कि वो अलेक्जेंडर का मुकाबला कैसे करे, क्योंकि अलेक्जेंडर तो एक अनस्टॉपेबल आंधी की तरह था और भारत क्या उसके लिए तैयार था या नहीं तैयार था, इसको जानने के लिए हम अलेक्जेंडर की जर्नी को कुछ देर के लिए यहीं रोकेंगे और उससे पहले ये समझेंगे कि भारत की पॉलिटिकल कंडीशन क्या थी, भारत की राजनीतिक परिस्थितियां क्या थी और क्या भारत अलेक्जेंडर जैसी किसी ताकत से मुकाबला करने के लिए तैयार था। तो आइए समझते हैं कि on the eve of Alexander's invasion what was the political condition in India. तो this is a blank map of India. इस पे हम उस वक्त के भारत की पॉलिटिकल कंडीशन को समझेंगे। देखिए, वो दौर जब अलेक्जेंडर ने भारत पे हमला किया था, वो दौर कहा जाता, उसके लिए एक और टर्म यूज की जाती है हिस्ट्री में, that is mahajanapadas. महाजनपद क्या होते हैं? इस वर्ड को हम ब्रेक करते हैं, महा और जनपद। जनपद वर्ड का मतलब होता है जनपद, जन यानी कि लोग, पद यानी कि पैर, यानी जहां पर लोगों के पैर पड़े, जहां पर लोग आकर बसे, वो जनपद है।
और जब ये इलाका बहुत बड़ा हो गया जहां तक लोग बसे हुए हैं, तो वो महाजनपद कहलाते थे। Mahajanapada were exactly like large states of India. जैसे भारत में आज बड़े बड़े राज्य हैं, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, वैसे ही उस वक्त भारत के बड़े बड़े राज्यों को महाजनपद कहा जाता था। तो हम इसमें देखेंगे कि कौन कौन से महाजनपद हुआ करते थे उस वक्त जब अलेक्जेंडर का इन्वेजन भारत के ऊपर हो रहा था, या अलेक्जेंडर के इन्वेजन से पहले भी भारत में कौन कौन से महाजनपद हुआ करते थे। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है हिस्ट्री का और यहाँ से हर बार क्वेश्चंस पूछे गए हैं। किस तरह से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं महाजनपद के, वो हम समझेंगे। सबसे पहले हम ये जानेंगे, ये समझने की कोशिश करेंगे कि महाजनपद किस तरह से हमें याद रखने। पहले तो ये जानेंगे कौन कौन से महाजनपद हैं और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आपको इन्हें याद कैसे रखना है। So there are as many as 16 mahajanapadas, 16 महाजनपद हैं। इन महाजनपदों की हमें इंफॉर्मेशन बुद्धिस्ट और जैन लिटरेचर से मिलती है और बुद्धिस्ट और जैन लिटरेचर्स के अंदर मिली हुई इंफॉर्मेशन के बेसिस पे जो महाजनपद हैं वो कुछ इस तरह से हैं। एक चीज़ आपसे यहाँ पे शेयर करूँगा कि आप जब भी महाजनपद जैसे चीज़ों को याद करें या पर्टिकुलरली अभी महाजनपद की बात करते हैं उसे याद करें, तो उसको हमेशा आप नक्शे पे याद करें, आप मैप पे याद करें, आप कॉपी में लिख के याद ना करें उसको। अगर आप उसको मैप पे याद करेंगे तो आपको हमेशा याद रहेगा। और वैसे भी जो तैयारी आप कर रहे हो एग्जाम्स की, उन एग्जाम्स को क्रैक करने के लिए आपको मैप स्टडी बहुत अच्छे से करनी होगी। और वैसे भी मैंने आपको बताया था कि एनडीए में मैप रीडिंग की अलग से क्लासेस होती, ख़ास तौर पे आर्मी कैडेट्स के लिए, लेकिन नेवी और एयरफोर्स कैडेट्स के लिए भी ये ज़रूरी होता है। तो एनडीए के कैरिकुलम में भी ये इंक्लूडेड है। तो हमेशा से मैं कहता आया हूँ कि मैप्स को आपको बहुत अच्छे से स्टडी करना है। तो चलिए देखते हैं इस मैप पे कि कौन कौन से महाजनपद होते थे। हम महाजनपदों को दो तरीके से देखेंगे, दो तरीके से समझेंगे इसको सिंप्लीफाई करके। पहले हम देखेंगे नॉर्थ टू साउथ और फिर हम देखेंगे वेस्ट टू ईस्ट। तो नक्शे पे एक एक महाजनपद को याद करना शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे था गांधार महाजनपद। गांधार, अफगानिस्तान में एक शहर है कंधार, उसी कंधार का एंशिएंट नेम था गांधार, जिसका डिस्क्रिप्शन हमको महाभारत में भी मिलता है। गांधार के पास ही एक और महाजनपद जो प्रेजेंट डे नॉर्थ पाकिस्तान और कश्मीर में फैला हुआ था, वो था कंबोज महाजनपद।
देखिए 1947 के पहले there was no Pakistan, और इसीलिए जो मैं हिस्ट्री की बात करता हूँ, इंडियन हिस्ट्री की बात करता हूँ, तो हम इसमें इस हिस्से को भी इंक्लूड करते हैं जो अभी पाकिस्तान में है। ये अलग हो गए 1947 में, लेकिन उससे पहले ये इंडिया ही था। तो इंडिया की हिस्ट्री वही है जो यहाँ की भी हिस्ट्री है। तो Kamboj Mahajanapada was situated in this area, that is northern part of present day Pakistan and western part of Kashmir. That was followed by Kuru Mahajanapada, जो आज पंजाब का इलाका है। इस पंजाब और उससे लगते हुए हरियाणा के इलाके में जो महाजनपद था उसे कुरु महाजनपद कहा जाता था। कुरु महाजनपद के साउथ में ईस्टर्न राजस्थान में जो महाजनपद था वो था शूरसेन, माफ कीजिएगा, मत्स्य महाजनपद। That was Matsya Mahajanapada, जो प्रेजेंट डे ईस्टर्न राजस्थान में सिचुएटेड था। और इसी मत्स्य महाजनपद से लगता हुआ आगरा और मथुरा के इलाके में फैला हुआ था शूरसेन महाजनपद। शूरसेन महाजनपद, शूरसेन महाजनपद से लगता हुआ वेस्टर्न उत्तर प्रदेश में फैला हुआ था पांचाल महाजनपद। और बुंदेलखंड रीजन के अंदर एक बड़ा किंगडम था जिसको छेदी महाजनपद कहा जाता था। वही प्रेजेंट डे मध्य प्रदेश के वेस्टर्न इलाके में फैला हुआ था अवंती महाजनपद। और <coughs> मध्य प्रदेश के अवंती के फर्दर साउथ के में महाराष्ट्र के नॉर्थ में फैला हुआ था अश्माक महाजनपद। तो एक बार हम वापस देखते हैं नॉर्थ टू साउथ कौन कौन से महाजनपद थे। Gandhara Mahajanapada present day Afghanistan, Kamboj Mahajanapada present day north Pakistan and western part of Kashmir, Kuru Mahajanapada present day Punjab and Haryana region, Matsya Mahajanapada present day eastern Rajasthan region, Shursen Mahajanapada present day Agra Mathura region, that is south to Delhi, Panchal Mahajanapada that is western Uttar Pradesh was another Mahajanapada, followed by Chedi Mahajanapada, the Bundelkhand region of India, जिसमें थोड़ा मध्य प्रदेश का हिस्सा और थोड़ा उत्तर प्रदेश का हिस्सा आता है। वेस्टर्न मध्य प्रदेश का एक बड़ा महाजनपद अवंती महाजनपद, और उसी के साउथ में महाराष्ट्र में फैला हुआ अश्मक महाजनपद। तो ये तो हमने सारे महाजनपद देखे नॉर्थ टू साउथ। अब हम देखेंगे सारे महाजनपद वेस्ट टू ईस्ट, कि वेस्ट टू ईस्ट महाजनपद कौन कौन से थे। पांचाल महाजनपद हमने देखा था जो वेस्टर्न उत्तर प्रदेश में सिचुएटेड था। अब इसी से हम ईस्ट की तरफ आगे बढ़ेंगे और अपने बाकी के महाजनपदों को पूरा करेंगे। पांचाल के बाद अगला महाजनपद that was called as Kaushal Mahajanapada, जो कि सेंट्रल उत्तर प्रदेश में फैला हुआ था। That was followed by Vatsa Mahajanapada, जो कि प्रेजेंट डे इलाहाबाद और उसके आसपास के इलाकों में फैला हुआ था। That was followed by Kashi Mahajanapada. That Kashi, everyone knows what Kashi is, ये नेम आज भी यूज में है, बनारस या वाराणसी को भी बोलते हैं काशी। तो ये काशी महाजनपद एक बहुत ही पवित्र जगह शुरू से ही भारत के अंदर मानी जाती है। इलाके में ये बहुत छोटा था, लेकिन रिलीजियस और स्पिरिचुअल इंपॉर्टेंस में बहुत बड़ा था और ये महाजनपद हुआ करता था। Followed by a powerful Mahajanapada in the west, in the Bihar and Jharkhand region, that was Magadh Mahajanapada. Followed by a Mahajanapada in far east of India, that was Anga Mahajanapada. आपने महाभारत में सुना होगा अंगराज कर्ण, ये वही अंग महाजनपद है। तो इस तरह से हमारे 14 महाजनपद पूरे होते हैं, लेकिन हमारे 16 महाजनपद हैं, तो दो महाजनपद और कहाँ है, तो उन दो महाजनपदों को हम यहाँ पे समझेंगे। मगध के ठीक नॉर्थ में, मगध के ठीक नॉर्थ में एक महाजनपद जिसका नाम था वृज्जी, और वृज्जी से लगता हुआ उत्तर प्रदेश और नेपाल के बॉर्डर पे एक महाजनपद जिसका नाम था मल्ल। तो ये वो 16 बड़े किंगडम्स थे जो कि इंडियन सबकॉन्टिनेंट की पॉलिटिक्स में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते थे। जो भी पॉलिटिक्स होता था इंडियन सबकॉन्टिनेंट में, वो सारा इन महाजनपदों के बीच में होता था। क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसमें क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं, जैसे कि ये क्वेश्चंस पूछ लेते हैं कि कौन सा महाजनपद मॉडर्न डे किस इलाके में है, चार महाजनपदों के नाम और चार मॉडर्न डे इलाकों के नाम, और आपको match the column, you have to match the column, या आपको जोड़ी जमानी, या आपको ये पूछ लेंगे कि नॉर्थ टू साउथ या साउथ टू नॉर्थ इन महाजनपदों को जमाओ। इसीलिए इन महाजनपदों को याद करते वक्त दो चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट आपको ध्यान रखनी है। पहला, महाजनपदों को नक्शे पर याद करो, उत्तर से दक्षिण, पूरब से पश्चिम। और दूसरा, हर महाजनपद की प्रेजेंट डे लोकेशन क्या है, वो महाजनपद जब था आज वो किस नाम से जाना जाता है, ये भी आप याद करो। हम एक और बार इसको रिवाइज करेंगे ताकि आपको ये ठीक से याद हो जाए।
एक एक करके मैं महाजनपदों का नाम लिखूंगा और उसका प्रेजेंट डे एरिया लिखूंगा। पहले मैं नॉर्थ टू साउथ उसको अरेंज करके लिखूंगा और फिर वेस्ट टू ईस्ट अरेंज करके लिखूंगा। तो पहले नॉर्थ टू साउथ लिखते हैं सारे महाजनपदों के नाम। पहला गांधार, प्रेजेंट डे अफगानिस्तान। दूसरा Kamboj, present day north Pakistan and Kashmir. तीसरा Kuru, that is Punjab Haryana. Third is, या I am sorry, fourth is Matsya. Where is Matsya? Eastern Rajasthan. Next is Shursen. Where is Shursen? Shursen is Agra, Mathura region. <clears throat> Followed by Chedi, that is Bundelkhand. Chedi followed by Avanti. Avanti, that is Malwa region of Madhya Pradesh, Western MP. And south की तरफ आखिरी महाजनपद Ashmak, that is North Maharashtra region. So this is the arrangement of Mahajanpad from north to south, and it also includes the present day areas: Gandhar, Kamboj, Kuru, Matsya, Shursen, Chedi, Avanti, Ashmak. Now we will go west to east. Now we'll go west to east. This is west and this is east. We'll be going west to east now. सबसे पहले वेस्ट में हम शुरू करते हैं Panchal, present day area western UP. दूसरा Kaushal, present day area central UP. Third is Vats, Allahabad region of present day Uttar Pradesh. Next is Kashi, that is Banaras region of present day Uttar Pradesh, followed by Magadh, present day Bihar and Jharkhand region, some parts of Jharkhand and most of the part of Bihar. Ang, that is present day eastern Bihar and some parts of Bengal. Eastern Bihar and some parts of Bengal. So this is the arrangement of Mahajanpad from west to east. And there were two more Mahajanpads जो मैंने कहा था सेपरेटली आप याद रख लेना। एक to the north of Magadh, that was Vrijji, Vrijji Mahajanapada, जो कि नॉर्दर्न बिहार और नेपाल में फैला हुआ था। और वृज्जी से ही वेस्ट में, वृज्जी के ठीक वेस्ट में, to the west of Vrijji was Malla, that was UP and Nepal border, and this was Bihar and Nepal border. तो इस तरह से ये 16 mahajanapada भारत के अंदर फैले हुए थे। इनमें से कुछ महाजनपद मोनार्कियल स्टेट्स थे, जहां पे राजतंत्रात्मक व्यवस्था थी, जहां पे एक राजा था वो एब्सोल्यूट था। और कुछ महाजनपदों में हम देखते हैं रिपब्लिकन सिस्टम था, जहां अभी भी राजा चुना जाता था, जैसा कि हमने अर्ली वैदिक पीरियड की पॉलिटिकल सिस्टम में देखा था। तो कुछ ऐसे महाजनपद थे जहां पर अभी भी रिपब्लिकन सिस्टम था, लेकिन ज़्यादातर महाजनपद ऐसे थे जो मोनार्कीज बन चुकी थी, जहां एक राजा का रूल चलता था, उसका हुक्म चलता था और उसी की जनरेशन उसके बाद रूल करती थी। तो इस तरह से महाजनपदों को पूरा समझने के बाद इसको हम थोड़ा सा और आगे ले जाते हैं और हम इसमें एक महाजनपद के बारे में खास तौर से पढ़ेंगे, and that Mahajanapada is Magadh Mahajanapada. This Mahajanapada is the most important Mahajanapada in our history. हमारे इतिहास में जो हमको पढ़ना है उसमें जो हम बोल रहे हैं ना पॉलिटिकल हिस्ट्री क्या थे इंडिया की, तो it is all about Magadh Mahajanapada. बाकी महाजनपद हमें याद होने चाहिए, लेकिन राजनीति पूरी इर्द गिर्द घूमती थी मगध के। तो आइए देखते हैं कि मगध के इर्द गिर्द राजनीति क्यों घूमती थी, क्यों मगध सबसे ज्यादा पावरफुल था और किस तरह से मगध का राइज हुआ था। तो हम अपने अगले टॉपिक की तरफ आते हैं, that is the rise of Magadh.
जब अलेक्जेंडर का इन्वेजन हुआ था तब मगध ने एक बहुत बड़ा एम्पायर कायम करके रखा हुआ था भारत में, लेकिन वो उस तक पहुंचा कैसे? इसकी शुरुआत लगभग तभी हो चुकी थी जब गौतम बुद्ध और महावीर स्वामी का ज़माना था, जो हमने पिछले चैप्टर में देखा था। यानी कि 600 BC से लेके 500 BC के बीच में ही इन महाजनपदों का क्रिएशन भी हो गया था और इन महाजनपदों के क्रिएशन के साथ मगध का एक्सपेंशन भी शुरू हो गया था। Magadh was emerging as most powerful of all the mahajanapadas. तो हम देखते हैं कि आखिर मगध के पास वो क्या कैपेबिलिटीज थी, वो क्या खासियत थी जिनके चलते मगध दूसरे महाजनपदों से आगे बढ़ रहा था। तो एक एक करके सारे पॉइंट्स डिस्कस करते हैं। सबसे पहले मगध की लोकेशन को एक बार फिर देख लेते हैं। This is the Indian subcontinent, this is the undivided India before the partition. जो पूरे भारत की हिस्ट्री को हम पढ़ते हैं तो वो इस भारत की हिस्ट्री को पढ़ते हैं जिसमें बांग्लादेश भी भारत का हिस्सा है, पाकिस्तान भी भारत का हिस्सा है और इनफैक्ट अफगानिस्तान के भी काफ़ी इलाके भारत का ही हिस्सा थे, क्योंकि ये लाइन ड्यूरेंड लाइन जो है ये अंग्रेज़ों की खींची हुई लाइन थी। तो इसके भी पार था भारत। कितना पार था ये तो सर्वेज और हिस्टोरिकल स्टडीज से फर्दर पता चलेगा, और ये अभी हमारा टॉपिक भी नहीं है तो हम इस पर डिस्कस नहीं करेंगे कितना बाहर था। लेकिन भारत अखंड था और इसी अखंड भारत में एक महाजनपद था मगध, जो कि प्रेजेंट डे बिहार झारखंड के इलाके में फैला हुआ था। क्यों ये राइज हुआ, एक एक करके देखते हैं पॉइंट। सबसे पहले बात करते हैं जियोग्राफिकल कॉजेस के बारे में। जियोग्राफिकल कॉजेस मतलब भौगोलिक कारण क्या थे। एम्पल ऑफ रेनफॉल, जैसे कि आप नक्शे पे देख रहे हो बे ऑफ बंगाल के बिल्कुल क्लोज है, जिसके कारण यहाँ पर बहुत अच्छा मानसून आता है, बहुत अच्छी रेनफॉल होती है। इंसान को जीने के लिए पानी की बड़ी ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है और जहाँ पे पानी अवेलेबल होता है वहीं इंसान रहता है। Because this place is abundant with water, यहाँ पे जल की बहुतायत थी, इसीलिए ये इलाका एक एडवांटेज रखता था, पानी की कभी यहाँ पे कमी नहीं होती थी। Second point supports the first one, that is the large rivers. यहाँ पे बहुत बड़ी बड़ी नदियाँ बहती थी, जैसे गंगा रिवर। और ये नदी ना सिर्फ यहाँ बहती थी बल्कि गंगा अपने सबसे बड़ी विड्थ पर आती ही तब है जब वो लोअर गैंजेटिक प्लेन्स में आती है, यानी कि बिहार और बंगाल की तरफ। और इसीलिए यहाँ पर खेती बाड़ी के लिए बहुत ही फेवरेबल कंडीशंस हुआ करती थी। और तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट जियोग्राफिकल कॉजेज में वो है फर्टाइल सॉइल, क्योंकि गंगा के निचले मैदानों में लोअर गैंजेटिक वैली में ये इलाका बसा हुआ था, इसीलिए हर साल बाढ़ आती थी, पुरानी मिट्टी बहा ले जाती थी, नई मिट्टी बिछा जाती थी और इस तरह सॉइल की फर्टिलिटी हमेशा मेंटेन रहती थी। इतनी फर्टाइल सॉइल कि जो अनाज फेंक दो वो उग जाए।
और ऐसी ज़मीन पे कौन नहीं रहना चाहेगा और ऐसी ज़मीन पे किसको बेनिफिट नहीं होगा। और इसीलिए एक बहुत बड़ी ताकत थी मगध की, उसका geographical factor. Now this geographical factor further extends to economical factor. देखते हैं हम कि इकोनॉमिकल कॉजेज क्या थे मगध के उत्कर्ष के, मगध के राइज के। सबसे पहला point, large population and revenue generation. देखिए, जो पिछला पॉइंट हमने देखा कि बहुत सारा पानी है, बहुत अच्छी खेती हो सकती है और बहुत बड़ी आबादी रह सकती है, तो ये बड़ी आबादी बड़े लेवल पे जब खेती करेगी तो क्या होगा? Surplus agricultural production. और जब सरप्लस एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन होगा तब क्या होगा? ट्रेड। और ट्रेड रेवेन्यू जनरेट करके देगा, पैसा कमा के देगा। तो मगध के पास ज़्यादा पैसा होगा। ज़्यादा पैसा क्यों? क्योंकि ज़्यादा अच्छी खेती है। ज़्यादा अच्छी खेती क्यों? क्योंकि सॉइल भी फर्टाइल है और पानी भी बहुत है। अगले पॉइंट की तरफ आते हैं, सोशल कॉजेज, यानी कि सामाजिक कारण। यहां पे आप फोटो देख सकते हैं महावीर स्वामी का, लॉर्ड महावीर का और लॉर्ड बुद्ध का। ये वो लोग थे जिन्होंने अपनी आइडियोलॉजी की प्रीचिंग करी थी, जैसा कि हमने पिछले चैप्टर में देखा था। और हमने ये जाना था कि इन सभी महापुरुषों ने रिजिडिटी ऑफ सोशल सिस्टम को डिस्कार्ड किया था। इन्होंने हर तरह की रिजिडिटी को डिस्कार्ड किया था। वैदिक रिलीजन में आए सोशल रिजिडिटी को अपोज किया था और एक ऐसे समाज की स्थापना करी थी जहां सब बराबर थे। और इनका area of operation, maximum activity Bihar के इलाकों में ही हुई थी। चाहे गौतम बुद्ध हो या महावीर स्वामी हो, इन इलाकों में वो बहुत एक्टिव थे। मगध के किंगडम में वो बहुत एक्टिव थे और इसीलिए उनके मैसेज मगध के अंदर सबसे स्ट्रांगली डिलीवर हुए। और उसका नतीजा ये हुआ कि मगध के लोग एक सोशल हार्मनी डेवलप करके रहते हैं एक दूसरे के साथ। जिस भी कंट्री के लोग आपस में लड़ते नहीं हैं और एक हार्मनी में रहते हैं, वो कंट्री बहुत मजबूत होती है। और यही बात मगध के ऊपर लागू होती थी कि अनऑर्थोडॉक्स सोसाइटी थी, एक रिजिड सोसाइटी नहीं थी। ऐसे रूलर्स भी मगध के अंदर हम देखते हैं जो ब्राह्मण और क्षत्रिय वर्ण के नहीं थे, बल्कि लोअर वर्णास के थे, सो कॉल्ड लोअर वर्णास के थे, लेकिन उन रूलर्स के अंदर कैपेबिलिटी थी। तो मगध के लोगों ने उनको एक्सेप्ट किया अपने रूलर के तौर पे, खुद ब्राह्मण्स और क्षत्रिय ने उनको एक्सेप्ट किया अपने रूलर के तौर पे। तो ये दिखाता है कि मगध की सोसाइटी बहुत अनऑर्थोडॉक्स थी और उसमें गौतम बुद्ध और महावीर स्वामी का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन था। और इसी सोशल, और देखिए क्या है कि बहुत सारे रूलर जो मैंने बताया कि कैपेबिलिटी के बल पे जब किसी इंसान को कोई पोजीशन मिलती है तो उस कंट्री के लिए या उस ऑर्गेनाइजेशन के लिए वो इंसान बहुत अच्छा काम करता है। वो ऑर्गेनाइजेशन या कंट्री जो होती है वो हमेशा बेनिफिट होती है जो कैपेबिलिटी के बेसिस पे किसी को पोजीशन देती है, ना कि किसी प्रिजुडाइज के। और मगध के लोग अपने रूलर को चुनते थे या चुनते नहीं थे, तो एक्सेप्ट करते थे जिसमें कैपेबिलिटी होती थी, और इसीलिए वो रूलर हमेशा मगध को आगे ले गया। और इसी के साथ अगला कॉज हमारा आता है एम्बिशियस रूलर्स। जैसे कि मगध के लोगों ने हमेशा अच्छे रूलर्स को चूज किया जो उनको अच्छा वे ऑफ लाइफ प्रोवाइड कर सकते थे, जो उनको सेफ्टी सिक्योरिटी प्रोवाइड कर सकते थे, जो उनके ट्रेड और कॉमर्स को बढ़ा सकते थे। तो ऐसे रूलर्स भी बड़े एम्बिशियस हुए। उस रूलर के पास बहुत अच्छा रेवेन्यू है, उस रूलर के पास बहुत लार्ज पॉपुलेशन है, और उस रूलर को एक ऐसे इलाके में रूल करने को मिला है जो कि मिनरल रिच है। शायद ये पॉइंट हम स्किप कर गए थे पहले जियोग्राफिकल कॉज में, माफ़ कीजिएगा इकोनॉमिकल कॉज में, अवेलेबिलिटी ऑफ मिनरल। ये एक जियोग्राफिकल फैक्टर भी है और इकोनॉमिकल फैक्टर भी है कि मगध के इलाके का दक्षिणी हिस्सा जो अब झारखंड का पार्ट है, this is very rich in mineral. आप जियोग्राफी में पढ़ेंगे कि कितना रिच है ये मिनरल में, और इसीलिए यहाँ पे उस वक्त लोहा बहुत मिलता था। उस वक्त एक बड़ी सेना को ज़्यादा लोहे की ज़रूरत होती थी हथियार बनाने के लिए। तो मगध के पास ये लिबर्टी भी थी, उसके पास मिनरल्स भी बहुत है, उसके पास रेवेन्यू भी बहुत है, उसके पास एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन भी बहुत है। As a result of which उसके रूलर्स का एम्बिशियस होना ही था। और इन एम्बिशियस रूलर्स ने मगध के एक्सपेंशन में कोई कसर नहीं छोड़ी। They were very aggressive and they always looked forward to expand their territories. और फिर आता है एक और important aspect, that is the military aspect. Military aspect यानी कि ये सारी चीजें होने के बाद भी आपकी जीत होगी ये तो बैटलफील्ड में ही तय होगा जब आप किसी दूसरे महाजनपद से लड़ेंगे। और इसीलिए the rulers of Magadh were keeping no stone unturned. वो किसी भी एक ऐसे काम को रोक नहीं देना चाहते थे जिससे कि मगध की एक्सपेंशन कहीं पर भी हर्ट हो जाए। और इसीलिए मगध के रूलर्स ने बहुत ही मजबूत आर्मी बनाई थी और उसकी कुछ खास फैक्टर्स थे। सबसे पहला फैक्टर जो आप देख सकते हो, they used elephants as war machine. According to the modern historians, Magadh के रूलर सबसे पहले रूलर्स थे जिन्होंने एलिफेंट को वॉर मशीन की तरह यूज किया। And elephant is such an animal which can create havoc if it is trained well in the battlefield. Elephant havoc create कर सकता है, डिजास्टर क्रिएट कर सकता है एनिमी रैंक्स में अगर उसकी ट्रेनिंग अच्छी हो। जैसे कि आप ये तीन फोटोज में देख सकते हैं किस तरह से एलिफेंट अपने पाँव के नीचे किसी इंसान को दबाता है, किस तरह अपनी सूंड से उठा के पटक देता है, और किस तरह एलिफेंट्स को यूज किया जाता था लोगों को पनिश करने के लिए। एलिफेंट ना सिर्फ एक बहुत बड़ा जानवर होता है और ताकतवर जानवर होता है, बल्कि नेचुरली बहुत अग्रेसिव होता है। और अगर इसको सही डायरेक्शन दी जाए, सही ट्रेनिंग दी जाए, तो ये उस वक्त दुश्मन की आर्मी में डिजास्टर कॉज कर देता था। मगध ने एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, हजारों एलिफेंट्स ट्रेन किए थे और जब दुश्मन से मुकाबला होता था तो ये अपने सारे एलिफेंट्स को ब्रेक लूज कर देते दुश्मन के ऊपर, और ट्रेंड हाथी अपने महावत के साथ मिलके दुश्मन को ख़त्म कर देता था, कंप्लीटली डिस्ट्रॉय कर देता था। तो इस तरह एलिफेंट्स का बहुत इंटेलिजेंटली यूज करके मगध ने एक अपर एज गेन कर ली थी। लेकिन साथ ही साथ मगध ने कुछ क्रिएटिव वेपन्स भी बनाए थे और इन्हीं क्रिएटिव वेपन्स की मदद से उन्होंने अपने से कुछ ऐसी आर्मीज जो बहुत टफ थी बैटलफील्ड में उनको डिफीट किया था। उन्हीं में से एक वेपन है रथ मुसलक, जिसे साइथिक चैरियट या साइथिड चैरियट भी बोलते हैं, और महाशिला कंटक। रथ मुसलक जैसे कि आप देख सकते हो कंप्लीटली आर्मर्ड चैरियट है, कवचित है, इसके अंदर बैठने वाला योद्धा पूरी तरह सुरक्षित है और उसको बहुत कम प्रोबेबिलिटी है कि कोई जख्मी कर सकता है या मार सकता है। ये घोड़े भी कंप्लीटली आर्मर्ड है, इनके ऊपर भी चमड़े के कवच लगे हुए हैं, तो इन घोड़ों को भी कोई आसानी से नहीं मार सकता। लेकिन अंदर बैठा हुआ योद्धा अपनी ज़रूरत के हिसाब से बाहर निकलकर किसी के ऊपर भी एरो शूट कर सकता था। साथ ही साथ इस रथ के आसपास बाहर निकले हुए होते थे बड़े बड़े शार्प एज्ड एंगल्स। जो ये रथ दुश्मन के रैंक्स में सिर्फ दौड़ा ही दिया जाए तो इससे बाहर निकले हुए शार्प एंगल्स ही दुश्मन को काट सकते थे। और इस तरह के 1 2 3 नहीं 500 से 1000 रथ मगध ने तैयार किए थे। और सामने जब दुश्मन की आर्मी आके खड़ी होती थी तो वो एक साथ सारे रथों को छोड़ देते थे दुश्मन के ऊपर। दुश्मन अपनी रैंक्स और फॉर्मेशंस छोड़ के भागता था इन रथों से बचने के लिए। ऐसा डेडली वेपन इन्होंने क्रिएट किया था, followed by Mahashila Kantak, that was stone catapult. जैसे कि आप देख रहे हो सिंपल पुली मैकेनिज्म से बड़े बड़े भारी पत्थर फेंके जाते थे दुश्मन के ऊपर, जिससे कि दुश्मन जब हमला करने के लिए आगे बढ़ के दौड़ के आता था तब इस तरह के 500, 600, 700, 1000 पत्थर एक साथ उनके ऊपर फेंके जाते थे, जो आगे बढ़कर आते हुए दुश्मन हमला करने वाले दुश्मन के ऊपर बिल्कुल कहर बन के गिरते थे और उसको डिस्ट्रॉय कर देते थे, उसके हमले के मोमेंटम को ख़त्म कर देते थे। तो इस तरह से जियोग्राफिकली, इकोनॉमिकली, सोशली, पॉलिटिकली और मिलिटरीली, इन सभी एस्पेक्ट्स में मगध ने पहले अपने आप को सबसे ऊपर किया, सबसे मजबूत बनाया और उसके बाद उसके एक्सपेंशन को कोई भी नहीं रोक सकता था। जब मगध का एक्सपेंशन हुआ तो मगध में कई डायनेस्टीज आई और कई रूलर्स आए जिन्होंने इसके एक्सपेंशन में अपना अपना रोल प्ले किया। अब हम देखेंगे कि वो कौन कौन सी मेजर डायनेस्टीज थी और उन डायनेस्टीज के कौन कौन से मेजर रूलर्स थे जिन्होंने मगध के एक्सपेंशन में अपना रोल प्ले किया था। तो हम एक एक करके डायनेस्टीज देखेंगे और उनके रूलर्स के नाम देखेंगे। सबसे पहली और मेजर डायनेस्टी जो मगध के अंदर आई थी, that was Haryanka dynasty. Haryanka dynasty के दो रूलर्स बड़े इंपॉर्टेंट हैं, आपको याद रखना है। पॉलिटिकल हिस्ट्री है ये मगध की और इसके बारे में क्वेश्चंस पूछ लिए जा सकते हैं, तो बहुत अच्छे से ध्यान दें इसके ऊपर आप। पहले रूलर इनके थे बिंबिसार और उनका बेटा अजातशत्रु। ये दोनों ही बाप बेटे बहुत ही एम्बिशियस रूलर थे और इन्होंने मगध को एक्सपैंड किया। पहले मगध सिर्फ बिहार और कुछ झारखंड के हिस्सों तक फैला हुआ था, लेकिन बिंबिसार ने अंग महाजनपद को कैप्चर कर लिया और अंग महाजनपद को कैप्चर करके इन्होंने मगध के एक्सपेंशन की शुरुआत करी थी। जब इनका बेटा आया अजातशत्रु, तब मगध एक्सपैंड हो चुका था अंग महाजनपद तक, लेकिन इनका बेटा बहुत एम्बिशियस था अजातशत्रु और बहुत अग्रेसिव था, तो उसने एक बड़ी लीप लेते हुए वृज्जी महाजनपद को जीत लिया और वृज्जी महाजनपद को जीतने के साथ ही काशी महाजनपद को भी जीत लिया था। तो इस तरह मगध का एक्सपेंशन और आगे बढ़ता है। उसके बाद इस डायनेस्टी में कोई खास मेजर रूलर्स नहीं आए जो इसका एक्सपेंशन कर सके हों और ग्रेजुअली ये डायनेस्टी अपने एंड पे आ गई। इसके बाद में जो दूसरी डायनेस्टी हम पढ़ते हैं जिसे नाग डायनेस्टी कहा जाता है, जिसके दो या जिसका एक इंपॉर्टेंट रूलर था जिसने मगध के एक्सपेंशन में बड़ा रोल प्ले किया, he was Shishunaga. Shishunaga Haryanka dynasty को ओवरथ्रो करके अपनी डायनेस्टी को मगध के थ्रोन पे स्टैब्लिश करता है और मगध की थ्रोन पे उसको स्टैब्लिश करके एक बड़ा इन्वेजन करता है अवंती महाजनपद की तरफ। और शिशुनाग को जो किंगडम विरासत में मिला था पुराने रूलर्स से, वो किंगडम प्रेजेंट डे बिहार से बिहार, काशी, झारखंड, बंगाल और नेपाल के वृज्जी किंगडम तक फैला हुआ था। So this had become quite a large kingdom as compared to its inception before Haryanka dynasty. लेकिन ये शिशुनाग एक बड़ी लीप लेता है और बड़ी लीप लेके कॉन्कर कर लेता है मालवा तक का इलाका, जिसके साथ ही ये मगध की बाउंड्रीज को बहुत दूर तक फैला देता है। और ये शिशुनाग का बड़ा इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन था मगध के एक्सपेंशन में। Now this dynasty was <coughs> followed by Nand dynasty, जिसके सेलिब्रेटेड रूलर थे जिनका नाम था महापद्म आनंद, महापद्मानंद। ये एक ऐसा रूलर था जिसने शिशुनाग की डायनेस्टी को ख़त्म किया था और शिशुनाग की डायनेस्टी को ख़त्म करने के बाद इसने जो कॉन्क्वेस्ट करी थी तो लगभग भारत के पूरे इलाके में इसने अपने एम्पायर को फैला दिया था। देखते हैं ज़रा कौन कौन से इलाके इन्होंने जीते थे। पहले ये देखते हैं कि शिशुनाग डायनेस्टी से जो इलाका इनको मिला था वो कितना बड़ा था। तो that included Bihar, that included parts of Madhya Pradesh, Malwa, फिर ये इलाका आ जाता है झारखंड का इलाका, बंगाल का इलाका और ये नेपाल तक के इलाके। तो this was the extent of Magadh Mahajanapada जब महापद्मानंद गद्दी पे बैठे थे। और फिर इन्होंने एक्सपेंशन शुरू किया और जब इनका एक्सपेंशन पूरा हुआ, जब इनके एक्सपेंशन का कंप्लीशन हुआ, तो this was the map of Nand empire. Nand dynasty ने जो इलाका जीता तो वो इस इलाके को जीत लिया। लगभग पूरे northern India, western India, central India को इन्होंने जीत लिया था। और इस तरह से मगध इंडियन सबकॉन्टिनेंट में सबसे बड़ी ताकत बन के उभरा और बहुत बड़े इलाके को जीत लिया। लेकिन इंडियन सबकॉन्टिनेंट के बहुत सारे ऐसे इलाके थे जो इन्होंने नहीं जीते थे। ज़रा हम रफली देखें इन्होंने कौन कौन से इलाके जीते थे। पार्ट्स ऑफ उड़ीसा जो कि उस वक्त कलिंग के नाम से जाने जाते थे, अंग वाला इलाका जो अब प्रेजेंट डे बांग्लादेश, बंगाल और ईस्टर्न बिहार में फैला हुआ है। मगध तो ये किंगडम था ही सही। ऑलमोस्ट एंटायर उत्तर प्रदेश जिसमें इन्होंने पांचाल को भी जीता, कौशल को भी जीता, काशी को भी जीता। अवंती महाजनपद जो वेस्टर्न मध्य प्रदेश का इलाका है, छेदी महाजनपद जो बुंदेलखंड का इलाका है, मत्स्य महाजनपद जो ईस्टर्न राजस्थान का इलाका है, और साथ ही साथ कुरु महाजनपद जो बिल्कुल हरियाणा और पंजाब तक पहुंच गया। तो इस तरह से पहली बार भारत में एक ऐसे किंगडम का राइज हुआ जो एम्पायर बनने की तरफ आगे बढ़ा। देखिए, किंगडम एक छोटा सा इलाका होता है जो किसी रूलर ने जीता हो, लेकिन एम्पायर जब बहुत सारे किंगडम्स को कोई जीत लेता है तो फिर वह एम्पायर बनाता है। तो नंद एक एम्पायर बनाने की कगार पे पहुंच गए थे और वो बहुत बड़ी ताकत बन गए थे इस सब कॉन्टिनेंट की। और यही वो वक्त था 326 BC जब अलेक्जेंडर हिंदुकुश के पहाड़ों और खैबर के दर्रों को पार करके इंडियन सब कॉन्टिनेंट में घुस आया था। तो हमने वहां पे अलेक्जेंडर की जर्नी को रोका था कि जब अलेक्जेंडर इंडियन सब कॉन्टिनेंट में घुसा था तब भारत की पॉलिटिकल कंडीशन क्या थी। सो ये थी भारत की पॉलिटिकल कंडीशन, और मैंने आपको ये भी बताया कि यहाँ तक भारत की पॉलिटिकल कंडीशन कैसे पहुंची। अब हम आगे वापस देखते हैं कि अलेक्जेंडर का क्या हुआ, इस पॉलिटिकल कंडीशन और इस एम्पायर की ताकत क्या थी। देखिए, बहुत ताकतवर एम्पायर था महापद्मानंद का। महापद्मानंद को कुछ टाइटल्स मिले हुए थे, महापद्मानंद के कुछ टाइटल्स थे। वो क्या क्या टाइटल्स थे हम देख लेते हैं। ये टाइटल्स इसीलिए मैं आपको बता रहा हूं क्योंकि इससे हमको उसकी एबिलिटीज और उसकी कैपेबिलिटीज के बारे में पता चलता है। And again very important from exam point of view. सबसे पहले इसका टाइटल था एक राट। एक राट, एक वर्ड आपने सुना होगा सम्राट। सम्राट वो होता है जो बहुत बड़े एम्पायर का रूलर होता है, लेकिन उससे थोड़ी सी छोटी पदवी है ये एक राट, जो कि एक बड़े एम्पायर का रूलर है। तो it is almost equal to सम्राट। एक राट एक ऐसे रूलर को बोलते हैं who is the sole monarch of his kingdom. दरअसल भारत में ऐसा देखा गया कि जब कोई रूलर बहुत बड़ा इलाका जीत जाता था तो अपने इलाके के अलग अलग हिस्से कुछ छोटे मोटे रूलर्स को दे देता था रूल करने के लिए, और वो रूलर्स उसको रेवेन्यू कलेक्ट करके देते थे, उसके लिए लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करके रखते थे। इससे उस रूलर की रिस्पॉन्सिबिलिटी कम हो जाती थी। लेकिन कुछ रूलर्स ऐसे होते थे जो किसी इलाके को जीतने के बाद कंप्लीट कंट्रोल एक्सरसाइज करते थे उस इलाके पे, और कोई भी हिस्सा किसी दूसरे छोटे राजा को रूल करने के लिए नहीं देते थे। ऐसे रूलर्स को हम एम्परर्स कहते हैं। और ऐसी ही क्वालिटी इसके अंदर थी। इसने अपने सबॉर्डिनेट किसी भी ऑफिसर या रूलर को ये परमिशन नहीं दी थी कि आप किसी इलाके को रूल कर लो मेरे बिहाफ पे, और इसीलिए he was the sole monarch of this entire empire, और इसीलिए इसको ये टाइटल मिला था एक राट। दूसरा टाइटल इनको मिला था सर्व क्षत्रा हंतक। सर्व यानी कि सारे, क्षत्रा हंतक, ये तीन वर्ड से मिलके बना है। सर्व यानी सभी, क्षत्रा मतलब क्षत्रिय, हंतक मतलब खत्म कर देने वाला। क्योंकि इनके बारे में ये कहा जाता है महापद्मानंद के कि he was a non Kshatriya, ये क्षत्रिय नहीं थे, he belong to the so called lower varna. और जब ये रूलर बने तो इन्होंने सारे क्षत्रियों का रूल इस इलाके से खत्म कर दिया और इसीलिए इन्हें सर्व क्षत्रा हंतक कहा गया। ऐसा मत समझना कि इन्होंने क्षत्रियों को मार दिया, इनकी आर्मी के ज्यादातर सोल्जर्स और ऑफिसर्स क्षत्रिय ही थे, लेकिन जब एक नॉन क्षत्रिय रूलर बन गया तो क्षत्रियों का रूल खत्म हो गया था कुछ वक्त के लिए, इसीलिए इनको ये टाइटल मिला सर्व क्षत्रा हंतक। And third title was Ugra Sen, which means one who has a large and aggressive army, a regular army. इन्होंने एक बहुत बड़ी सेना बनाई थी, एक बहुत बड़ी सेना। हमको उस आर्मी की इंफॉर्मेशन ग्रीक से मिलती। अलेक्जेंडर the great जब इंडियन सबकॉन्टिनेंट में इन्वेजन के लिए आया था तब उसको वहां के लोगों से पता चला था कि नंद एम्पायर की आर्मी कितनी बड़ी है। तो according to in their words, उनके वर्ड्स में Nand army was 3 lakh men strong. हमने देखा था कि डरायस की आर्मी 2.5 लाख की थी, लेकिन नंद एम्पायर की आर्मी 3 लाख की थी। 3 लाख की तो सिर्फ इन्फेंट्री थी, यानी कि पैदल सेना। 50,000, 50,000 तो इनकी कैवलरी थी, कैवलरी मतलब घुड़सवार। उसके अलावा इनके पास हजारों हाथी और हजारों रथ थे। तो इस तरह से ये एक फॉर्मिडेबल आर्मी बन जाती है। तो इतनी बड़ी आर्मी से अलेक्जेंडर को सामना करना था अगर उसको भारत को जीतना था। तो देखते हैं क्या होता है। Alexander's entry into the subcontinent and the battle of Hydaspes, Jhelum की लड़ाई या बैटल ऑफ हाइडस्पेस, अलेक्जेंडर का इंडियन सबकॉन्टिनेंट में एंटर करना। जैसे कि हमने बात करी थी कि अलेक्जेंडर अफगानिस्तान को पार करके अब भारत के अंदर घुस गया था, और जब वो भारत के अंदर घुसा तो भारत के कई छोटे मोटे रूलर्स उसके आने से डर गए, क्योंकि सब जान चुके थे what he is capable of. इसलिए बहुत सारे इंडियन रूलर्स ने उसके सामने अनकंडीशनल सरेंडर कर दिया, जिसके बदले में अलेक्जेंडर ने उनके इलाके में किसी तरह की कोई वायलेंस नहीं करी। और फिर वहां से चलता हुआ वो पहुंचा इस स्पॉट पे जहां पे रिवर झेलम बहा करती है।
झेलम नदी बहती है, इस स्पॉट पे वो पहुंचा और इस झेलम रिवर के पार जो किंगडम था वो किंगडम था पोरस का, जिसको पुरु भी कहा जाता है। और अलेक्जेंडर ने पोरस को ये पैगाम दिया, उसको ये मैसेज दिया कि पोरस मेरे सामने सरेंडर कर दो और मुझे रास्ता दो भारत में आगे बढ़ने का, मेरी मदद करो भारत में आगे बढ़ने में, जैसे कि तुम्हारे देश के कई और रूलर्स ने करी है। लेकिन पोरस एक ब्रेव रूलर था, एक ब्रेव वॉरियर था और उसने अलेक्जेंडर को चैलेंज दिया कि मैं तुमसे डरने वाला नहीं हूं, आओ बैटलफील्ड में तुमसे मुकाबला करते हैं। देखिए बहुत बहादुरी की बात थी, क्योंकि अलेक्जेंडर माइटी पर्शियन एम्पायर को अपने पैरों तले रौंद के आया था और उस अलेक्जेंडर से एक छोटी सी आर्मी भारत में चैलेंज कर रही थी। अलेक्जेंडर ने भी इस चैलेंज को एक्सेप्ट किया और पोरस के साथ मुकाबला शुरू किया। हम देखते हैं कि इस बैटल ऑफ हाइडेस्पिस में और अलेक्जेंडर और पोरस के मुकाबले में होता क्या है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि अलेक्जेंडर और पोरस की आर्मी एक दूसरे के आमने सामने आके खड़ी हो गई। बीच में है झेलम नदी जिसके किनारे लड़ाई हुई थी। पोरस ये बात बहुत अच्छे से जानता था कि इसकी आर्मी के सामने अलेक्जेंडर नदी पार नहीं कर सकता, क्योंकि नदी में उतरते ही अलेक्जेंडर वल्नरेबल हो जाएगा, उसके ऊपर तीर छोड़े जा सकते हैं और पानी में तैरकर आगे बढ़ती हुई यूनानी सेना को आराम से मार के गिराया जा सकता है। ऊपर से नदी भी उफान पे थी और ऐसे में अलेक्जेंडर को नदी पार करना बहुत मुश्किल थी। लेकिन चालाक अलेक्जेंडर ने रात के अंधेरे और तेज बारिश का फायदा उठाकर नदी के नॉर्थ में एक आइलैंड को ढूंढ लिया और रात के अंधेरे और तेज बारिश का फायदा उठा के उसने एक मूवमेंट किया अपनी टुकड़ियों के साथ और इस आइलैंड की मदद से नदी पार करी और सुबह तक उसने पोरस के ऊपर पोरस के दाएं बाजू से जोरदार हमला कर दिया और इस तरह से शुरुआत होती है बैटल ऑफ हाइडस्पिस की। अब बैटल ऑफ हाइडस्पिस का फॉर्मेशन कुछ इस तरह से था कि इंडियंस सबसे आगे लगा के रखे हुए थे अपने सबसे खतरनाक वेपन हाथी। हालांकि पोरस कोई बहुत बड़ा रूलर नहीं था और इसके पास नंद एम्पायर की तरह 3000 हाथी नहीं थे, लेकिन इसके पास लगभग 150 हाथी थे जो इस लड़ाई में वो लेके आया था। बिल्कुल सेंटर में इन्फेंट्री के पीछे पोरस खड़ा हुआ था। पोरस के बाएं बाजू पे उसकी घुड़सवार सेना और <coughs> इधर उसकी एक और बाजू पे घुड़सवार सेना खड़ी हुई थी। सामने अलेक्जेंडर के खास कवचधारी सैनिक जो 21 फुट का भाला लेके खड़े होते थे और पूरी तरह सर से पांव तक कवचित होते थे, जिनको फैलेंक्स बोलते थे, वो खड़े थे। और इधर राइट फ्लैंक पे अलेक्जेंडर और लेफ्ट फ्लैंक पे उसका कमांडर कोइनस।
पिछली लड़ाई के बाद पार्मेनियन मारा गया था, तो अब अलेक्जेंडर का नया कमांडर था कोइनस। अब इसके बाद ये लड़ाई शुरू होती है अलेक्जेंडर के हमले से। अलेक्जेंडर जोरदार अटैक करता है इंडिया की कैवलरी के ऊपर, और जब ये हमला होता है तो अलेक्जेंडर, जिसकी कैवलरी दुनिया में बेस्ट मानी जाती थी, भारत की कैवलरी मुकाबला करती है, लेकिन ग्रीक कैवलरी उसके ऊपर भारी पड़ने लगती है। और जब ग्रीक कैवलरी उसके ऊपर भारी पड़ती है तो पोरस अपनी दूसरे बाजू की कैवलरी को ऑर्डर देता है अटैक करने, मदद करने के लिए इस बाजू की कैवलरी को। As a result of which यहां से बहुत सारे सैनिक यहां पे आ जाते हैं और ये जगह पर एक गैप क्रिएट हो जाता है, और इसी का फायदा उठा के कोइनस इस इलाके से हमला करता है, इस गैप से हमला करके पीछे से हमला कर देता है, जिसके बाद अचानक भारत की सेना का एक बड़ा हिस्सा घिर जाता है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ अलेक्जेंडर की आर्मी को भी बड़ी चुनौती का सामना करना पड़ रहा था, और वो थे भारत के हाथी। भारत के हाथियों ने ग्रीक सोल्जर्स के फैलेंक्स के ऊपर ऐसा हैवॉक क्रिएट करके रखा हुआ था जिसका उनके पास कोई जवाब नहीं था। लेकिन इस मौके पर अलेक्जेंडर के तीरंदाज भारत के हाथियों के आंखों में निशाना लगाना शुरू करते हैं। भारत के हाथियों के ऊपर बैठकर कंट्रोल करने वाले महावतों को मारना शुरू करते हैं, और जिसके कारण हाथी पैनिक हो जाता है। हाथी एक खतरनाक जानवर है, एक अग्रेसिव जानवर है, बैटलफील्ड में बहुत उपयोगी सिद्ध हो सकता है, लेकिन आखिरकार वो एक जानवर है। और जब यूनानियों ने तीरों से हाथियों को छलनी करना शुरू किया, उनकी आंखों पर निशाना लगाना शुरू किया, तो हाथी घबरा गए और वो पलट गए, और वो पलट के भागे, उस दिशा के उल्टा भागे जहां से उनके ऊपर तीरों की बौछार हो रही थी। और इस प्रोसेस में पीछे खड़ी भारतीय इन्फेंट्री, जो अभी भी यूनानियों से मुकाबला कर रही थी, अपने ही हाथियों के द्वारा कुचली गई, और यहीं पे इस बैटल का एंड भी हुआ। अलेक्जेंडर की आर्मी ने भारत की कई टुकड़ियों को चारों तरफ से घेर लिया। बहुत सारे भारत के सैनिक वीरता से लड़ते हुए वीर गति को प्राप्त हुए, और पोरस जो अंत तक लड़ता रहा, बैटलफील्ड छोड़कर नहीं भागा। हमने देखा था कि 2.5 लाख की सेना का रूलर, 2.5 लाख की सेना का कमांडर डरायस अलेक्जेंडर के एक हमले के डर से बैटलफील्ड छोड़ के भाग गया था, लेकिन उससे कहीं छोटी आर्मी लेकर लड़ता हुआ पोरस अलेक्जेंडर के सामने डटा रहा। हार गया लेकिन बैटलफील्ड छोड़कर नहीं भागा, और इस बात ने अलेक्जेंडर को बहुत इंप्रेस किया। अलेक्जेंडर एक वॉरियर था, एक शानदार कमांडर था, एक बहादुर इंसान था, और उसको एक दूसरे बहादुर इंसान की वैल्यू करनी आती थी। हालांकि उसने पोरस को बंदी बना लिया, लेकिन अगले दिन जब वो पोरस से मिला तो उसने पोरस से पूछा कि how should I treat you, जिसके जवाब में पोरस ने कहा कि treat me like a king treats another, मेरे साथ वैसा ही व्यवहार करो जैसा एक राजा को दूसरे राजा के साथ करना चाहिए। पोरस के इस कन्विक्शन से, इस कॉन्फिडेंस से अलेक्जेंडर बहुत इंप्रेस हुआ। उसने पोरस को अपना दोस्त बना लिया और पोरस के राज्य को छोड़ दिया और वहां से वो आगे बढ़ा नंद एम्पायर से मुकाबला करने के लिए। लेकिन यहीं पर अलेक्जेंडर की आर्मी को अलेक्जेंडर को एक चुनौती का सामना करना पड़ा, इस बार अपनी ही आर्मी से। अलेक्जेंडर आगे बढ़ा, पोरस के इलाके को जीत के झेलम से आगे बढ़ा and he reached this place. यहां पे वो पहुंचा। आज के इंडिया में अब वो एंटर हुआ। अभी तक जो कुछ भी हुआ था वो प्रेजेंट डे पाकिस्तान की इवेंट्स थी झेलम नदी के किनारे, लेकिन अब वो वहां से एंटर करता है, कुछ इस रास्ते से एंटर करके वो यहां पहुंचता है, somewhere around the bank of river Beas. Beas नदी के किनारे वो अपना कैंप लगाता है। प्रेजेंट डे पंजाब के पठानकोट तक पहुंच चुका होता है। बस इसके कुछ आगे नंद एम्पायर शुरू हो जाता था और नंद एम्पायर की एक बहुत बड़ी आर्मी थी और यही वजह थी कि अलेक्जेंडर की आर्मी ने आगे बढ़ने से मना कर दिया। अलेक्जेंडर की आर्मी ने यह कहा कि हम और आगे नहीं बढ़ना चाहते। कारण क्या था? एक बहुत लंबे वक्त से वो चल रहे थे, लड़ रहे थे और आगे बढ़ रहे थे। अब यूनानी सैनिक थक चुके थे। दूसरा, बहुत से यूनानी सैनिक 8-8, 10-10 साल से अपने घर नहीं गए थे, उन्हें पता नहीं था कि उनके घर वाले जिंदा हैं या नहीं है। वो अब वापस अपने घर जाना चाहते थे। और तीसरा और बहुत बड़ा कारण कि अब उनका मुकाबला एक बहुत बड़ी आर्मी से था। भारत की सेनाएं क्या कैपेबिलिटी रखती थी, ये झेलम की लड़ाई में सिकंदर की सेना ने देख लिया था कि जब 30-40 हजार की पोरस की सेना ने उनको ऐसी जबरदस्त टक्कर दी थी जैसी टक्कर उनको 2.5 लाख की ईरानी सेना भी नहीं दे सकी थी। तो अब सामने 3.5 लाख की फौज थी। तो जब 30,000 की फौज ने नाको चने चबवा दिए तो 3.5 लाख की फौज इनका क्या हाल करती, ये सोच के अलेक्जेंडर के सैनिक डर गए और वो आगे नहीं जाना चाहते थे। अलेक्जेंडर नहीं डरा, उसने अपनी सेना को बार बार हौसला दिलाया कि आगे बढ़ो, हम जीत सकते हैं। लेकिन अब उसके सैनिक आगे नहीं बढ़ना चाहते थे। As a result of which Alexander को रिट्रीट करना पड़ा, उसको वापस लौटना पड़ा। अलेक्जेंडर ने यह रास्ता चुना रिट्रीट करने के लिए, प्रेजेंट डे पाकिस्तान के रीजन से होता हुआ वो कोस्ट तक पहुंचा।
अलेक्जेंडर की आधी आर्मी जहाज में लूटा हुआ माल, जीता हुआ माल लेके रवाना होती है पर्शियन गल्फ से इराक की तरफ, और बची हुई आधी आर्मी इस रास्ते से, ज़मीन के रास्ते से इराक की तरफ रवाना होती है। ऑब्जेक्टिव था बेबीलोनिया, यानी कि आज का बगदाद पहुंचना और वहां जाके कुछ वक्त रेस्ट करना और फिर अपने देश मैसेडोनिया की तरफ आगे बढ़ना। लेकिन इसी जर्नी के दौरान अलेक्जेंडर कुछ छुटपुट लड़ाइयाँ लड़ता है, छोटी मोटी लड़ाइयाँ उसकी लोकल छोटे छोटे किंगडम से होती है, जिसमें उसको कुछ जख्म लग जाते हैं और उसकी तबीयत खराब होती है और एक लंबी जर्नी उसके शरीर को और ज़्यादा तोड़ देती है। As a result of which एक बहुत कठिन इलाके से गुजरते हुए, देखिए बहुत कठिन इलाका है, यहाँ पे मकरान के रेगिस्तानी इलाके हैं, इन इलाकों को पार करके जब वो यहाँ पर पहुँचता है तब वो बहुत बुरी तरह से बीमार पड़ चुका होता है और इसी बेबीलोनिया में वो अपनी अंतिम सांस लेता है, बहुत ही कम उम्र में, लगभग 32 इयर्स की एज में। इस 32 इयर्स की एज में उसकी डेथ हो जाती है और इसी के साथ अलेक्जेंडर की कहानी भी पूरी हो जाती है। हमने देखा कि मैसिडोनिया में 356 BC में पैदा हुआ ये लड़का वर्ल्ड कॉन्क्वेस्ट का एम्बिशन बनाता है और उसको ऑलमोस्ट पूरा कर देता है, और उस वर्ल्ड कॉन्क्वेस्ट के एम्बिशन को ऑलमोस्ट पूरा करके जब ये रिट्रीट कर रहा था अपने घर की तरफ, तब रास्ते में कुछ बीमारी से या किसी जख्म से इसकी मौत हो जाती है और इसका चैप्टर कंप्लीटली ख़त्म हो जाता है। इसके आगे हम देखेंगे story of Mudra Rakshas and decline of Nand empire. हमने बात करी थी एक माइटी नंद एम्पायर की, हमने बात करी थी कि एक ताकतवर सेना थी, एक ऐसी सेना थी जिससे यूनानी भी डर गए, अलेक्जेंडर की आर्मी भी डर गई, जो बड़ी बड़ी आर्मी इसको हरा के आई थी। लेकिन इस नंद एम्पायर का डिक्लाइन हुआ। ये 3.5 लाख की सेना वाले एम्पायर का भी डिक्लाइन हुआ। और उस एम्पायर का डिक्लाइन कैसे हुआ, क्या वजह थी? तो वजह ये थी, this scholarly man also known as Acharya Chanakya, also known as Vishnu Gupt and also known as Kautilya by his pen name, यही वो पर्सन थे who was responsible single handedly for the decline of Nand Empire. वो नंद एम्पायर जिसकी आर्मी से घबरा के और डर के अलेक्जेंडर की आर्मी के पांव भी पीछे हो गए थे, अकेले दम पर इन्होंने अपने बुद्धि से, अपने दिमाग से उस एम्पायर को खत्म कर दिया। ये कैसे कर दिया इन्होंने? तो ये इंफॉर्मेशन हमको मिलती है एक लिटरेचर से, जिस लिटरेचर का नाम है मुद्रा राक्षस।
मुद्रा राक्षस वैशाख दत्त नाम के एक स्कॉलर के द्वारा लिखा गया लिटरेचर है, जिसमें हमको इंफॉर्मेशन मिलती है कि आचार्य चाणक्य ने अपने एक स्टूडेंट चंद्रगुप्त के साथ मिलके धनानंद को डिफीट कर दिया था, धनानंद को हरा दिया था और उसके एम्पायर को खत्म कर दिया था। तो ऐसा उन्होंने क्यों किया था? क्या उनको धनानंद पसंद नहीं था या कोई और वजह थी? चलिए इसको ब्रीफ में समझते हैं। एक बहुत पॉपुलर सीन है इंडिया की हिस्ट्री से जो आप देख सकते हो। आचार्य चाणक्य दो सैनिकों के द्वारा पकड़कर घसीटे जा रहे हैं और एक रूलर एरोगेंटली उनकी तरफ देख के कुछ बोल रहा है। अब इस कहानी को मैं आपको ब्रीफली बताता हूं। जब अलेक्जेंडर the great का भारत पे हमला होने वाला था, तब देशभक्त चाणक्य धनानंद के पास मदद के लिए पहुंचे और उन्होंने धनानंद से कहा कि आप सबसे बड़ी ताकत हो सब कॉन्टिनेंट में, आपको इंतजार नहीं करना चाहिए कि अलेक्जेंडर कई छोटे मोटे राजाओं को हरा के आपके किंगडम में आए और तब आप उससे लड़ो। आपको चाहिए कि आप अपनी आर्मी को भेजो और कई छोटे मोटे राजाओं की मदद करो और अलेक्जेंडर को वहीं रोक दो जहां पे वो भारत में जहां से वो भारत में घुसने वाला है। इसके जवाब में धनानंद एरोगेंटली चाणक्य को कहते हैं कि ब्राह्मण हो, भिक्षा लो और चले जाओ, मुझे ज्ञान मत दो। जिस पर ये भड़क जाते हैं और कहते धनानंद से कि इस तरह से अगर तुम सोचोगे तो तुम्हारा विनाश हो जाएगा, जिस पर मामला गड़बड़ा जाता है। एक राजा को भरी सभा में यह कहना कि तुम्हारा विनाश हो जाएगा, इससे धनानंद और भड़क जाता। धनानंद कौन था? ये महापद्मानंद का बेटा था। वही महापद्मानंद जो सर्वक्षत्राहंतक था, जो उग्रसेन था, जो एकराट था, उसी का बेटा धनानंद था, जो अब ताकत के नशे में चूर हो चुका था और करप्ट हो चुका था। आचार्य चाणक्य उसको एक शासक के तौर पे पसंद नहीं करते थे, लेकिन अलेक्जेंडर से मुकाबला करने के लिए उन्हें लगता था कि नंद आर्मी ही एक ऐसी आर्मी है जो सिकंदर को हरा सकती है, और इसीलिए ना पसंद करने के बाद भी उन्होंने उससे मदद मांगी, लेकिन मदद के बदले में अपमान मिला। और तभी आचार्य चाणक्य ने ये प्रतिज्ञा करी कि तब तक अपनी चोटी को नहीं बांधूंगा जब तक कि धनानंद का समूल नाश नहीं कर देता, उसको अपरूट नहीं कर देता। एंशिएंट टाइम्स में जो ब्राह्मण्स टीचिंग करते थे वो पूरे हेड को शेव करके रखते थे और सिर्फ एक शिखा, एक चोटी रखते थे। बाल बहुत लंबे हो जाने पर उसको बांध लेते थे। लेकिन आचार्य चाणक्य ने कहा मैं कभी भी नहीं बांधूंगा बाल जब तक धनानंद को अपरूट नहीं कर दूंगा, इसके एम्पायर को खत्म नहीं कर दूंगा। और तब उन्होंने अपने इस काम को करने के लिए एक योग्य शिष्य की तलाश करी जो उनको चंद्रगुप्त के रूप में मिला।
उसी चंद्रगुप्त की मदद से आचार्य चाणक्य ने एक सेना बनाई, धनानंद के सताए हुए कई ऑफिसर्स और मिनिस्टर्स को अपनी तरफ किया और फिर पूरी प्लानिंग के साथ में अंदर और बाहर दोनों ही तरफ से हमला किया धनानंद के ऊपर। अंदर से हमला यानी कि सिविल वॉर्स करवाए, दंगे फसाद करवाए। धनानंद को ये समझ में, धनानंद के दिमाग में ये डाल दिया कि उसके कई ऑफिसर्स उसके अगेंस्ट रेबेलियन कर चुके, वो घबरा गया, उसको किसी पे भरोसा नहीं हुआ, वो पैनिक हो गया। और तभी एक आर्मी चंद्रगुप्त की मदद से बना के उन्होंने बाहर से भी हमला कर दिया। इस मुश्किल वक्त को धनानंद इंड्योर नहीं कर पाया और 323 BC में इस नंद एम्पायर का समूल नाश हो जाता है। आचार्य चाणक्य अपनी प्रतिज्ञा को पूरा करते हैं, अपनी शिखा का बंधन करते हैं और एस्टैब्लिशमेंट होता है मौर्यन एम्पायर का, जो कि हमारा अगला टॉपिक होगा जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। और यही आज का हमारा सेशन पूरा होता है। जय हिंद।